ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। रियासत के वजीर आला येदियुरप्पा ने कहा कि अब कोई लॉकडाउन नहीं। वैसे तो लॉकडाउन पांच की अब सोशल मीडिया पर फैलाई जा रही है, पर इस हफ्ते किसी तरह का लॉकडाउन नहीं रहेगा और यह इतवार को सभी कारोबार जारी रहेंगे। यहाँ तक कि शादी इजलास के लिए भी मखसूस शर्तों के साथ इजाज़त दी जा रही है। बढ़ते मरीजों की तादाद सोचने पर मजबूर कर रही है, पर मरकज़ी हुकूमत किसी तरह का फैसला लेने में नाकाम नजर आ रही है। कई सारे रियासतों ने बढ़ती तादाद के मद्देनजर लॉकडाउन को बढ़ाने की मांग की है, पर क्या अवाम एक और लॉकडाउन के लिए तैयार है या फिर इसी तरह की पाबंदियां कहीं मुल्क में अफरा तफरी का माहौल न बनाए, इस पर तबादले ख्याल किया जा रहा है। वजीर आजम मोदी और वजीर दाखिला अमित शाह इस पर फैसला करेंगे। कहा यह भी जा रहा है कि अब फैसला बजाय मरकजी हुकूमत के रियासतों के हवाले किए जाएंगे कि लॉकडाउन किया जाए या नहीं। अगर कर्नाटक की बात करें तो वजीर आला येदियुरप्पा किसी तरह के लॉकडाउन के हक में नहीं है, तभी तो बढ़ते मरीजों के बावजूद भी इतवार का भी लॉकडाउन खोल दिया गया। अगर पिछले 24 घंटे का जायजा लिया जाए, सिर्फ कर्नाटक में ही 250 के करीब मामले पॉजिटिव पाए गए। एक की मौत हुई है बेलगाम में आज एक खातून जो तुरमुरी गांव की है और मुंबई रिटर्न है, पॉजिटिव पाई गई। तो दूसरी तरफ अब तक पॉजिटिव से नेगेटिव होकर डिस्चार्ज होने वालों की तादाद भी 110 के करीब पहुंची है। कल कुल 12 डिस्चार्ज किए गए। चिक्कोड़ी, रायबाग, संकेश्वर, अथनी के मरीजों को डिस्चार्ज किया गया, इन्हें तालियों के साथ घर भेज दिया गया। 1 जून से मस्जिद, मंदिर, चर्च, गुरुद्वारा को इबादतों के लिए खोल दिया जाएगा। साथ ही होटल, जिम भी पाबंदियों से आजाद किए जाएंगे। बेलगाम शहर में अब कोई कैंटोनमेंट जोन नहीं है। कुर्ची हेरबागढ़ में भी किसी तरह की पाबंदी नहीं है। रात के बसेस भी शुरू करने का फैसला हुकूमत की जानिब से लिया गया। अदालतों को भी बरोज पीर से खोल दिया जाएगा। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।